नेहा जिटी का सुनीता है वंदना ने टॉस जित के पहले बैटिंग का फैसला किया था एक मिंड बैट्स में बैटिंग पे हैं वर्शा जी और दिक्षिता और बॉलिंग पे हैं बिंदु सोनी कि शाट स्टाट इस दिदर में अब राटें प्रों प्रों फिर्व दिदू दिदू आःँ आउ एंपार दिजीजन नो बॉले मना उटे रं रना ओटे बॉल काउंट होगा रंदा ओट अब कर दो अउट पिपका अई आँ अउड कि मेंट है लुट है अरे बरबर रन आउट है भाई दिक्सीता नौन स्टाइक पे रन आउट ओके दन और नेक्स बैक्समेन है मैं डिव दिविया अच्छा शॉट और यह मैजिक ओवर है जितने रन पहले ओवर में बनेंगे उतने डबल काउंट होंगे बहुत अच्छा कट एक रन अच्छा एक्रण काशा राएंपार्जिया आपके बहुत आपके पहले बनेंगे ध्युक्षण एक रन का इशारा एंपर का दीरे दीरे स्कॉर बढ़ते हुए नो बॉल अपर का इशारा नो बॉल और ये नो बॉल स्कॉर बढ़ते हुए बहुत ही तक्रा शोट ये फोर चार रन बर्शा जी बहुत ही बढ़िया चौका पर ओवर में ये चौका लगा है चार रन और ये एक ओवर 22 रन एक ओवर 22 रन दूसरा ओवर लेके आए बॉलर नेम मेती मेती एक ओवर 22 रन हुआ है ये सूपर ओवर है प्रकाजी मैजिक ओवर है ना 11 का 22 और ये गैप निकला है ये बहुत ही अच्छा गैप मिला उनको एक रन पीचे फिल्डर चूद दिव्या और वर्षा जीत्वारा रक्षक रेखा पे जो फिल्डर है उनने पकड़ ली बॉल और ये एक और रणर ये गैप मिल गया ये फूर ये तो बहुत ही बहुत ही खराप फिल्डिंग बहुत ही खराप फिल्डिंग यहां पर देखिए और ये वापस है और ये पकड़ लिया अग्यां पिछली बॉल में जिनों ने फिल्डिंग खराप किती लेकिन ये टाइम पुर्णों ने कैच पकड़ लिया और बैट्स्पेंड सिंपल सी के साथ स्कूर बढ़ते हुए ट्विंटी एट रन अठाइस रन एक ओवर चार बॉल अठाइस रन पुल्टोस बॉल एक रन डिक्लियर बहुत ही अच्छी बॉलिंग और इसी के साथ ओवर दो ओवर 29 रन 2 विकेट्स और वाइट के शारा है एंपायर का और आज के स्पॉंसर है सूपर सिक्स के स्पॉंसर मनोज गोल्ड अर्विन जी बॉंट्री के स्पॉंसर कमफर्ट जोन प्रविन भाई ट्रॉफी के स्पॉंसर सपना जोलस रमेश जी चंदुलाल जी गांधी पवेलियन के स्पॉंसर कल्यानी जोलस कमलपाल यूटूब स्पॉंसर SK होल मार्केट सेंटर सुकदेव कुमार जी फोटोग्राफी के स्पॉंसर रियांश गोल श्री खुशाल बडाला जी और टी-शेट के स्पॉंसर एपल हॉस्पिटल श्री डॉक्टर संतोस गोरे जी श्री शमीर बोहिर जी और ये बहुत ही बड़िया शॉट है और इसी के साथ ये मिस्पिल्ड हुई है लेकिन उसका कुछ फाइदा हूल मिलेगा की नहीं हो देखा जाएगा ये नौट आउट दो रन मिला और आज के टॉस के बॉस के स्पॉंसर है जेन इंसूरेंस श्री चंदन मल जी और ये ऐसे ही करके एक और रन चुडा लिया इन्होंने टोटल दो रन ले लिये और आज के थर्ड एंपार्स के स्पॉंसर है श्री साई सावंत हॉल मार्क सेंटर और आज के फूल डे के मिल के स्पॉंसर है श्री राजेश वोरा, अकिल वोरा और हमारे जो आउक्षन के स्पॉंसर थे श्री पंकज मेडिकल, पंकज जी मूलचन जी राठोर वाइट बॉल, बॉलर अपना नेम श्रोती सूटी, सूटी बहुत ही अच्छा श्रोट है एक ही रन मिलेगा इसमें इसी के साथ स्कोर बढ़ते हुए चालिस रन, दो विकेट तीन ओवर एक बॉल फुल्टोस बॉल, फुल्टोस बॉल का बहुत ही बढ़िया फिल्डिंग की है, एक पहों से फुट्बॉल फुल्ट्बॉल ट्रिक यह हमारे प्रकाजी भी ऐसे ही करते हैं, हमारे साथ जबी खेलते हैं तबी हाथ से नहीं पकड़ में आए तो पैर से इसे कहते हैं फुट्बॉल किक ट्रिक वापस से फुल्टोस इस बार नहीं बचा पाए दो अरोनों के लिए और हिमांशू कटीरा जहां भी हो स्टेज पे आके सागर जेन से मिलें हिमांशू कटीरा जहां कई भी हो सागर से मिलें सागर अरक और दीरे दीरे एके करन करते हुए बढ़ते हुए और दीरे दीरे स्कूर बढ़ते हुए 44 रन तीन बाल चार ओवर तीन ओवर चार बाल एक रन आया बरबर और 45 रन दो विकेट की नुक्सान पर बहुत अच्छा शॉट वंडी इसी के साथ ओवर की समप्ती चार ओवर और 46 रन दो विकेट बहुत अच्छा प्रदेशन और अभी बालिंग टिंग में चर्चा नेक्स्ट ओवर किसे दिया जाए बालिंग की दावेदारी बॉलर नेम क्या लिए प्रतीबा ओके थैंक यू पांच्वे और की पहली गेन स्टार्ट करते हुए प्रतीबा स्ट्राइक पे है दिव्या नौन स्ट्राइक पे है सिंपल पहली गेन वाइट एंपाइर का इशारा बहुत ये अच्छी बालिंग और इसके साथ बहुत ये चकट एक रन के लिए एंपाइर का इशारा स्कोर बढ़ते हुए 48 रन दो भीकेट चार ओवर एक बाल एक रन डिकलियर स्कोर बढ़ते हुए 50 रन चार ओवर तीन बाल में 50 रन बहुत ही बढ़िया स्कोर एक सम्मान जनक स्कोर खड़ा किया है और ये बहुत ही बढ़िया फिल्डिंग की है यहाँ पे दोनों फिल्डर टकड़ा गए लेकिन किसी को नुक्सान नहीं अगली गेन वाइट का इशारा नो का इशारा एंपायर का बहुत ये अच्छा शौट था ये पकड़ सकते थे लेकिन टूडी का इशारा एंपायर का इसी के जाद स्कोर बढ़ते हुए चौपन रन 54 रन चार ओवर पाच बॉल और ये वाइट और एक रन टोटल दो रन 56 वापस से वाइट 57 चार ओवर पाच बॉल 57 रन दो विकेट लाट से लाट से लाट से लाट से लाट से बहुत ही अच्छी फूर्ती दिखाई दिव्या ने वहाँ पे खड़ी रही क्रिस नहीं छोड़ा इसके लिए वरना आज ये रन आउट होता है और इसी के साथ स्कोर हुआ है पाच ओवर फाई ओवर 59 रन दो विकेट बहुत ही बढ़िया रनिंग दो विकेट रनिंग दो बिट्विन विकेट और अभी लाश्ट ओवर लेके आ रहे हैं बॉलर नेम पायल बिंदू भावी की अभी थोड़ी मिस्पिल्ड या कैसा लग रहा है प्रकाच जी और चट्वे ओवर की पहली गेंड आवे रिया है पायल जी फिल्डिंग में बहुत बदलाओ प्रकाच जी फिल्डिंग में को बदलाओ करे रिया है और ये कैच हो सकता था ये लेकिन बहुत ही बढ़िया फिल्डिंग की है और एक रन बचाया है अपने टीम के लिए और ये एक रन नो बाल है ये नो बाल है एंपायर का इश्यरा नो बाल स्कूर बहुती अच्छी बैडिंग आखरी दो बॉल और ये कैच हो सकता था मिस फिल्ड हुई है एक से दूसे और इसमें दो भी इसमें एकी रन मिलेगा 67 रन लास्ट गेंड है लास्ट गेंड है लास्ट गेंड और ये और इसी के साथ पाच ओवर पाच बॉल 69 रन लास्ट बॉल नो बॉल अभी भी गेंड चालो बहुत ही चारदार स्वाटे और ये मिस फिल्ड हुआ रहे है चौके की तरफ जाते हुए और ये छोर फोर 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 किसने मारा फोर सिंपल ने फोर मारा बैटिंग टीम ने बहुत ही अच्छी बैटिंग करते हुए सेवंटी तर के आगे कितना स्कोर बनाए भई जावने त्री त्रीड त्रीड त्री वर त्विन अपेट विन्दू स्ट्राइकर रिचितने के लिए बिंदू स्ट्राइकर को जीतने के लिए एक और मैं सेवंटी पोर रंस तू विन और इके साथ मेए और मैं नेक्स्ट मैच के टॉस के लिए बुलाना चाहता हूँ एनलेज कैपिटल और जी आर पाइटर्स के कैप्टन स्टेज की तरफ आए जी आर फाइटर्स और एनलेज कैपिटल और उनका पाइटर्स के लिए प्यारे हो भही नुए एनलेज कैपिटल के कैप्टन और उनका टॉस करवाएंगे संजे भाई ओ संजे भाई रा ठोड़ टॉस करवाईए इसमें लिखा हुआ है टॉस करवा के मुझे बता दीजिए लिए प्यारे झाल और जी आर पाइटर्स एनलेज केपिटल्स में टॉस हुआ है और जी आर पाइटर्स विन दा टॉस दा बॉल बैटर्समें लिखा बैटर्समें नाम लिखा गया आर अ कुछ कर दो आता एक बोल एक रन दू गांदी आता एक बोल एक बोल एक बोल एक बोल एक पानी लेकर इस्टेज की तरफ बेज़े किसी को कैटरिंग वाले भाई और यह अबर बोक्स तोड़ा स्वीटी ने आता एक बोल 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 कर दो दो बॉलर दिक्षी था ओ यह शायद कैज था जो छूड़ गया पहले पूसरत में नहीं गज़ते कोई जर्ग में बतान में पहला विकेट और इसे के साद एक ओवर दो बॉल पंद्रा रण दो विकेट नो बॉल वाइट बॉल और एक रण और इसे के साथ दीमे दीमे ये मैच बढ़ते हुए वाइट एमपार का इशारा वाइट ओव नो बॉल दिया है एमपार का इशारा नो बॉल और ये आउट ये नो बॉल था लेकिन इसका लाब नहीं उठा पाएंगे वो क्योंकि ये रन आउट हो गया है इसके लिए बॉल काउंट रन काउंट और विकेट काउंट और नेक्स्ट बैट्समें थैंक यू थैंक यू और ये वाइट बॉल एंपार एक मिन्ट रुक जाए है रुक जाए है पाइल जी जी पाइल है पाइल और ये नोट आउट ये मैच के बाद दो मिनिट का ब्रेक रहे है इसा क्यों लाइट चेंश जाए हाद ले ले ना मेरे तरब से हाँ जाए जाए ले लिए लेगन दो मिन्ट से ज्यादा नहीं जाएगा नहीं थाजी रूपर उतने कहीद राक्तान से बादो Um किण रहुना शल्लै वर्षा जी वर्षा कि यह विस बॉल में पच्चास रण की आवा सकता जीत के लिए सूनी स्ट्राइकर्स को और ये दू रण का इशारा एंपार्ण तो चालू रहेगा ना कि तो रहें दे कि अगया है ये देड़ बॉल है ये देड़ बॉल है भागिये मत देड़ बॉल हो गई है उनकी फिल्डर रेडी नहीं थी इसके लिए देड़ बॉल दिया गया है 22 बॉल में 48 रण की आवशक्ता 22 बॉल 22 में 48 एक रण का इशारा एंपार द्वारा इस पेचल ये तो आपके इस पेचल एक दम और ये आउट रन आउट और बैट्समें नेम प्रतिक्षा प्रतिवा थैंक यू और इसे के साथ 19 गेंड में 46 गिया वशक्ता और ये तीसरे वब का लास्ट बॉल बहुत ही अच्छी गेंड डाट बॉल थूड़ा थूड़ा आवच रएगा मेरा देख अट्रा बॉल में 46 गिया वशक्ता अट्रा बॉल में 46 गिया वशक्ता अट्रा बॉल में च्याली स्रण और नेक्स बॉलर है बॉलर नेम प्रीज बॉलर नीटा अनीटा थैंक यू एक रन डिकलियर और इसी के साथ अगली गेन बहुत शोटी टूडी दो रंटा इसाड़ा एंपायर का इसी के साथ स्कोर बढ़ते हुए 31 रन 16 गेन में 43 रन की आवज़क्ता जीत के लिए सोनी स्ट्राइकर्स को और यह आउट आपके जीत के लिए और आपके लिए तेरेजीदीदीद मिदुम मचला है मेंया कि अपने ना बोला को यापने अपने लिए अबंस सोब्सक्रानी एक साथ नंगे रहे हैं अब आपया तो अब आप नगे अब गूरा धर गूरा वेले अब गूरा अब अब गूरा को अब गूरा लो यह जले हैं तो पर अब गड़े हैं जार। अटेलो अरे बैया बैया नास्तोर मौलोडी तो स्टेज मादला अग्डी थी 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 खली पोनी परी खाव मेल बाद में आ अगोला हाँ भादी बानी वह एक वाटता में दावेली ये वाँ वह न बूख निए ट्रॉट के देविए और इसे के साथ 13 बाल में 41 रण की जरूरत है दूरी स्टैक और जीत के लिए चोती ओवर का लास्ट बॉल है ये ओवर और बारा बॉल में 41 की जरुवत सोनी स्ट्राइकर्स के अभी दो विकेट ही है अगर ये चले गए तो आल आउट हो जाएगी नेक्स बॉलर बहुत ही बढ़िया बॉलिंग डॉट बॉल ये नो बॉल है एंपायर का इशारा नो बॉल लेग एंपायर का इशारा नो बॉल बहुत ही अच्छी बॉलिंग है ये डॉट बॉल और अभी जीत के लिए 10 बॉल में 40 रन की आवशकता मतलब हर बॉल हर बॉल पे 4 रन और ये भाग गए हैं बिना देके ही भाग गए हैं के ये रन नहीं था तो भी बहुत बाग गए हैं और या आउट अ कि अ अब कि नाम बेख रहे हैं बेवाल हैं खटेंब हां आपको अ यह लास्ट विकेट है सोनी स्ट्राइकर्स का लास्ट विकेट है यह